Welcome to harmonica Shala. दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि कैसे music theory और थोड़ी सी इंडियन जुगाड़ के जरिए हम अपनी harmonica प्लेइंग को बेहद आसान बना सकते हैं। ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो एक diatonic harmonica बजाते हैं लेकिन bending करना नहीं जानते हैं, या फिर जो लोग एक chromatic harmonica बजाते हैं लेकिन अभी भी slider के इस्तेमाल को लेकर बहुत कंफर्टेबल नहीं है। वीडियो के अंत तक बने रहिए इन टिप्स और टेक्निक्स को जानने के लिए। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे थोड़ा सा music theory के बारे में। बहुत आसान बना देने की कोशिश करूंगा मैं। music theory में चार शब्द हैं जो आपको जानना चाहिए। एक है स्केल, दूसरा है मोड, तीसरा है thaat और चौथा है raag. अब क्या मतलब है इन चारों शब्दों का? एसेंशियली सभी का मतलब एक ही है, स्केल यानी सरगम, यानी ग्रुप ऑफ नोट्स, जैसे कि सारे ग म प ध नी। तो अब हम जानेंगे कि इनके बीच में समानता और अंतर क्या है। दोस्तों, modes जो हैं वो भी scales ही हैं। ये सात स्वरों की यानी हेप्टाटोनिक या फिर diatonic scales होती हैं, जिनको डिराइव किया है एक पेरेंट स्केल से। कुल जमा वेस्टर्न म्यूजिक में सात modes हैं। अब बात करते हैं thaat की। जैसे मैंने पहले बताया कि thaat का मतलब भी स्केल या सरगम है। यह भी modes की तरह सात सुरों की सरगम है और raag वो भी सरगम है। अब इसमें डिफरेंस और समानता क्या है? देखिए, जो भी thaat होता है उसके सुर या तो सारे शुद्ध स्वर होते हैं या फिर एक कॉम्बिनेशन होता है शुद्ध, कोमल और तीव्र स्वरों का, लेकिन संख्या सात होती है। अब ये जो एक सेट बना, इस सेट में से अलग-अलग raag उत्पन्न होते हैं, लेकिन ये raag जरूरी नहीं कि सात स्वरों के ही हों, ये पांच या छह या उनके कॉम्बिनेशन के raag हो सकते हैं। सिर्फ इसके अंदर एक शर्त रहती है कि उन रागों के सारे स्वर thaat के स्वरों में से होने चाहिए। यानी मोटे-मोटे तौर पे कह लें तो thaat एक तरह का कैटेगराइजेशन है, क्लासिफिकेशन है रागों का। इस तरह के भारतीय शास्त्रीय संगीत, जिसे हम हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत कहते हैं, उसमें दस thaat होते हैं और हर thaat के अंदर बीसियों raag हो सकते हैं। तो अब हम इसके आगे बात करते हैं कि modes हम कैसे डिराइव करते हैं दूसरी किसी स्केल से। दोस्तों, आपने harmonica पर सरगम जो बजाई है वो होती है C D E F G A B C. C D E F G A B C ये western notes हैं जो कि मैप होते हैं सारे ग म प ध नि सा को। और ये जो स्केल है, चूंकि ये सी से चालू होती है, इसको सी स्केल या फिर सी मेजर स्केल भी कहा जाता है। modes क्या होता है? modes में हम इसी स्केल से अलग-अलग modes को डिराइव करते हैं। जैसे पहली जो स्केल थी सी मेजर स्केल, उसको आयोनियन मोड भी कहा जाता है। लेकिन उसके बाद जो scales हैं वो उसका शुरुआती स्वर शिफ्ट करने से बनती हैं। जैसे सी डी ई एफ की जगह अगर हम D E F G A B C D play करें तो वो बन जाती है डोरियन स्केल। अगर हम harmonica पर सा की जगह अपनी सरगम की शुरुआत रे से करें तो रे ग म प ध नि सा रे, ये हमारी डोरियन स्केल हो गई। उसी तरह से एक एक स्वर हम आगे बढ़ाएंगे। तो शुरुआत अगर ई से करेंगे, E F G A B C D E, वो बन जाती है फ्रिगियन स्केल, यानी ग म प ध नि सा रे ग, ये फ्रिगियन स्केल है। तो अब हम जानेंगे कि उनको आप harmonica पर कैसे बजाओगे। Ionian mode, Dorian mode, Phrygian mode and so on. तो अभी हमने सारे modes को एक के बाद एक harmonica पर प्ले किया और आपने ये नोट किया होगा कि इसमें से किसी में भी हमने bending का इस्तेमाल नहीं किया। ये सारे नोट्स प्री ट्यून्ड थे, यानी पहले से ही अवेलेबल थे एक diatonic harmonica पर। इसका मतलब ये हुआ कि आप सात modes या सात अलग-अलग तरह की scales को बगैर bending किए harmonica पर बजा सकते हैं। हम शुरुआत करेंगे डी डोरियन स्केल से। सा रे ग म प ध नी सा, तो सा रे ग। अब ये जो ग है वो कोमल ग है। मा शुद्ध म, प ध, ये शुद्ध ध ही है, लेकिन नी ये कोमल नी है, और फिर बाद में सा। तो इस तरह से अब आप जान चुके हैं कि डोरियन मोड में ग और नी ये दो स्वर कोमल हैं। इसका मतलब यह है कि अगर कोई गाना ऐसी स्केल पर आधारित है जिसमें दो कोमल स्वर यानी ग और नी का प्रयोग किया जाता हो, उनको आप diatonic harmonica पर बगैर bending किए बजा सकते हैं। अगली बात, डोरियन मोड का मैपिंग काफी thaat से होता है। जी हां, दस thaat हैं, उसमें से एक काफी thaat है और काफी thaat के नोट्स भी यही हैं, यानी सा, शुद्ध रे, कोमल ग, शुद्ध म, प, शुद्ध ध, कोमल नी और सा। तो क्या हुआ मतलब काफी thaat को आपने harmonica पर बगैर bending के बजा लिया। अब इसके नेक्स्ट स्टेप देखिए, अब ये जुगाड़ चालू हो चुकी है। नेक्स्ट स्टेप यह है कि आप गूगल सर्च पे जाइए और काफी thaat की विकिपीडिया लिंक को खोज लीजिए। अगर आप अंदर जाते हैं तो उन सारे रागों की लिस्ट आपको मिल जाएगी जो काफी thaat पर आधारित हैं, यानी वो राग जिनके सारे स्वर काफी thaat से लिए गए हैं। दोस्तों, राग वो scales हैं जिनका हम किसी चीज को कंपोज करने के लिए प्रयोग करते हैं, लेकिन thaat पर बेस्ड गाने हम नहीं बनाते, हम रागों पर बेस्ड गाने बनाते हैं। तो अब जब आपके पास ये लिस्ट आ गई है उन रागों की जो काफी thaat पर बेस्ड हैं, तो फटाफट से आप ढूंढ लीजिए वो गाने जो कि इनमें से किसी एक राग पर बेस्ड हैं। आपको ढेरों गाने ऐसे मिल जाएंगे जो इन रागों पर बेस्ड हैं। अब आपको उसमें से पसंदीदा गाना चुनना है और उस गाने के जो स्वर हैं उनको harmonica पर बजाना है। मैंने आप लोगों के लिए डोरियन स्केल यानी काफी thaat पर बेस्ड दो गाने चूज किए हैं और उनको मैं आपको बजा के बताऊंगा उनके मुखड़ों को, ताकि आपको पता लग जाए कि कितनी आसानी से बगैर bending के हम diatonic harmonica पर कोमल स्वर वाले गाने बजा पा रहे हैं।
तो दोस्तों, अब आपको प्रोसेस तो समझ में आ गया होगा किस तरह से पहले कोई भी एक मोड बजाइए, फिर मोड से संबद्ध जो thaat है वो फाइंड आउट कर लीजिए, thaat में कौन से raag हैं उनको ढूंढ लीजिए, और ये सारी चीज आप गूगल सर्च के जरिए कर सकते हैं। एक बार अगर आपको raag पता लग गए तो उन रागों पर बेस्ड कौन से गाने हैं वो आपको गूगल या फिर यूट्यूब पर पता लग जाएंगे। वो गाने आप एक diatonic harmonica पर या फिर इवन एक chromatic harmonica पर बगैर bending या बगैर slider का प्रयोग किए इन modes की पोजीशन पर बजा सकते हैं। आपको ये लेसन कैसा लगा? क्या इसमें कुछ कंफ्यूजन है? अगर आप कंफ्यूज्ड हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए, मैं शायद आपकी कुछ मदद कर पाऊं। और बने रहिए मेरे साथ इस चैनल पर। अगले वीडियो तक आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।